Hello friends, welcome to the Exams Made Simple. So we are back with the editorial and explained section discussion of Indian Express for 1st February. और फ्रेंड्स 90 परसेंट लोग जो upsc की तैयारी करते हैं वो वो चीज़ें पढ़ते हैं जो कि आपको हर कोई पढ़ा रहा है, जो कि कोचिंग्स में नॉर्मली आपको बेसिक से डील करवाया जाता है। वो 90 परसेंट लोग वही बेसिक चीज़ें पढ़ते हैं क्योंकि वो उनको सही भी लगती है, वो उनको अच्छी लगती है। बेसिकली उनको वो पढ़ना इंटरेस्टिंग लगता है। लेकिन जो 10 परसेंट लोग होते हैं उसमें से ये 10 परसेंट लोग जो होते हैं ये ऐसी चीज़ें पढ़ते हैं जो इनके बेसिक अंडरस्टैंडिंग की नहीं है, लेकिन एक्स्ट्रा नॉलेज है। इस एक्स्ट्रा नॉलेज को वो पढ़ने की कोशिश करते हैं। लेकिन उसमें से भी 2-3 परसेंट ही लोग ऐसे होते हैं जो कि क्रैक कर लेते हैं एग्ज़ाम और वो आगे बढ़ जाते हैं। वो ऐसे लोग होते हैं जो ना केवल एक्स्ट्रा एडवांस चीज़ें पढ़ते हैं जो उन्हें नहीं भी अच्छी लग रही हैं, जो उनको लगता है कि शायद हमें समझ में ना भी आए, वो पढ़ने की कोशिश करते हैं और उसको फिर अप्लाई भी करते हैं। उस हिसाब से अपनी थिंकिंग को, अपनी अंडरस्टैंडिंग को उस लेवल पे लेकर जाते हैं कि वो सारी चीज़ें समझ पाएँ। कई सारे टॉपिक्स आपके लिए ऐसे होंगे अभी upsc की पढ़ाई में, या अगर आपको स्टेट पीसीएस की प्रिपरेशन कर रहे हो, जो कि आपको लगेगा कि आपसे नहीं बन रहे। हो सकता है किसी का ज्योग्राफी अच्छा होगा, किसी का इकोनॉमी अच्छा होगा, हो सकता है किसी को हिस्ट्री अच्छा लग रहा हो तो इकोनॉमी बिल्कुल ना समझ में आ रहा हो, किसी को सोशियोलॉजी सोसाइटी नहीं समझ में आ रहा हो। तो जो आपके इंटरेस्ट की चीज़ें नहीं भी हैं उनको समझने का जब तक आप ट्राई नहीं करोगे तब तक आप upsc की डिमांड्स नहीं समझ पाओगे। upsc आपसे क्या अल्टीमेटली चाह रहा है जब तक आप ये नहीं समझोगे, डिमांड्स नहीं समझोगे, तब तक आप इसको क्रैक नहीं कर पाओगे। बहुत सिंपल सी बात है, ऐसा नहीं है कि बहुत हार्ड एग्जाम है या नहीं। आप जैसे लोग ही होते हैं जो ईजिली उसको क्रैक कर पाते हैं, लेकिन मेन क्या होता है उनके अंदर कि वो उस चीज़ की, उसके एग्ज़ाम की डिमांड को समझ लेते हैं। तो आपको बेसिकली वही करना है। और यहाँ पे जो हम आपको एग्ज़ाम्स में सिंपल पे चीज़ें बता रहे हैं, जनरली वो ऐसी ही चीज़ें होती है जो upsc को की डिमांड को ध्यान में रख के आपको बताई जाती है और थोड़ी सी बेसिक से हटके कुछ चीज़ें आपको एडवांस लेवल पे बताई जाती है। That is why we are dealing with such things like Indian Express. और जैसे अभी सर ने आपको Economic survey का जिस्ट पढ़ाया था और रिविजन सीरीज़ में भी जो आपको डील कर रहे हैं, आपको यही सारी चीज़ें उसमें बताई जा रही है कि स्टैटिक के साथ में करंट को कैसे जोड़ा जाए और करंट को जोड़ने के साथ में आगे का वे फॉरवर्ड कैसे सोचा जाए, उसको आगे अप्लाई कैसे किया जाए। ये सारी चीज़ें आपको जब तक समझ में नहीं आएंगी तब तक आपको ये एग्ज़ाम टफ लगेगा। जिस दिन समझ में आएंगी उस दिन से आपको थोड़ा ये ईजी लगने लगेगा। और साइड बाय साइड हम आपको गाइडेंस देते रहेंगे। तो जो लोग बहुत ज़्यादा शिद्दत से चाहते हैं और पैशनेटली चाहते हैं इस एग्ज़ाम को क्रैक करना, तो जो चीज़ नहीं भी अच्छी लग रही है वो बोलते हैं ना कि वो कड़वा घूंट वो पीना पड़ेगा, तो वो अभी ही वक्त है, अभी नहीं करोगे बाद में फिर लगेगा। बट यहाँ पे जैसे एक बहुत अच्छा कोट है थॉमस एडिसन का, many of life's failures are people who did not realise how close they were to success when they gave up. तो आप अपनी क्लोजनेस नहीं समझ पाते हो। कई बार आपको लगता है यार कर कर के थक गए, दो अटैम्प्ट तीन अटैम्प्ट दे दिए, स्टेट पीसीएस के इतने अटैम्प्ट दे दिए, नहीं निकल रहे, गिव अप कर दो, इससे अच्छा यार खुद का कुछ साइड बिजनेस शुरू कर दो या कुछ और करना शुरू कर दो। बट आप उस टाइम पे नहीं रियलाइज़ करते हो कि आप शायद उस सक्सेस के बहुत करीब थे जब आपने उसको गिव अप कर दिया। So don't give up, keep working hard and keep trying, okay. और editorial शुरू करने से पहले I would really like to appreciate, कुछ आंसर्स मुझे बहुत अच्छे लगे थे पिछले जो हमने editorial में पूछे थे डिस्कशन में, specially the answers of Shama and Nikita were very nice. और इसके अलावा स्वप्निल का अटेम्प्ट काफ़ी अच्छा था, अंकिता ने जैसे नया एंगल आत्मनिर्भर से उसको डील किया था तो काफ़ी अच्छे आंसर्स भी थे। And other people who tried, उनके भी अटेम्प्ट काफ़ी अच्छे थे, Vikram and all tried. So I would ask other people, आप कोशिश करते रहिए और uh, वही है कि गिव अप नहीं करना है, ओके। अब editorial से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो editorial आया है स्पेंडिंग इन अ पेंडेमिक। तो you must have seen a meme somewhere कि तीस जनवरी के आसपास जो होता है approximately 800 few people, 860 something people are economist. लेकिन जैसे बजट आता है, बजट वाले दिन पे और उसके एक दिन बाद Economic survey वाले दिन पे there are automatic two to three lakh people become economist, और फिर वापस दो तीन दिन बाद चार तारीख वगैरह आते आते फिर से 860 हो जाते हैं। तो हर कोई, इनके कहने का मतलब था मीम में कि हर कोई इकोनॉमिस्ट बन जाता है, हर कोई डेसिफर करने लगता है। तो लेकिन यहाँ पे ये जो आर्टिकल लिखा है, he is a real economist from CRISIL, जो कि एक एनालिटिकल कंपनी है अंडर एस एंड पी ग्लोबल, और इंडियन एनालिटिकल कंपनी है, लेकिन इसका ग्लोबल जो है वो एस एंड पी है, ठीक है। अब आज मैंने आपको ये सारी चीज़ें क्यों बताई थी स्टार्टिंग में, उसको ऐसा नहीं था कि इर्रेलेवेंट था। आज आप आर्टिकल्स में देखोगे कि हम थोड़ा सा कुछ एडवांस चीज़ें भी पढ़ेंगे, तो इस वजह से मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि एडवांस से घबराना नहीं है, उसको अप, समझना है, और जैसे ही कोई चीज़ समझने लगते हो ना वो आसान बन जाती है, ठीक है। तो अब इन्होंने Economic survey को यहाँ पे वही रिव्यू करने की कोशिश करी है बेस्ड ऑन थ्री पैरामीटर्स। तो इन्होंने तीन पैरामीटर्स क्या लिए हैं कि सबसे पहले तो जो आने वाला फिस्कल ईयर है उसमें सर्वे ने क्या outlook दिया है और उस outlook के लिए उनके अजम्पशंस क्या रहे हैं, पहली चीज़ तो इन्होंने ये देखी है। और दूसरा फिर इन्होंने ये देखा है कि ओवरऑल फिस्कल स्टैंड कैसा रहा है, कि रिकवरी कैसे करनी है और and correct some of the warts जो अभी उसकी वजह से आए थे आपके पेंडेमिक की वजह से, उनको कैसे करेक्ट करना है। तीसरी चीज़ uh, इन्होंने जो देखा है वो देखा है कि मीडियम टर्म के लिए क्या प्रिस्क्रिप्शंस uh, रखे गए हैं और uh, किस तरीके से नॉर्मलाइजेशन पे वापस जाने की कोशिश की है सर्वे ने। तो ये इन तीन पर्सपेक्टिव से सर्वे को एग्जामाइन कर रहे हैं। मैं आपको कुछ टर्म्स जो इसमें आएंगे वो पहले बता देती हूँ ताकि आपको समझने में थोड़ी सी आसानी होगी। ओके, तो देखो फिस्कल पॉलिसी जो होती है वो तीन तरह की होती है। आपको कई जगहों पे दो तरीके की पढ़ी होगी आपने। तो एक होती है एक्सपेंशनरी पॉलिसी, एक होती है कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी और एक होती है न्यूट्रल पॉलिसी। एक्सपेंशनरी पॉलिसी क्या होती है, जब रिसेशन का वक्त होता है तो उस टाइम पे स्पेंडिंग बढ़ाने के लिए और ग्रोथ लाने के लिए गवर्नमेंट अपनी स्पेंडिंग बढ़ा देते हैं और टैक्सेस में कट कर देते हैं, टैक्स कट कर देते हैं, ठीक है। और कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी में इसका उल्टा होता है कि स्पेंडिंग को आप घटा देते हो और टैक्सेस को आप बढ़ा देते हो ताकि आपका रेवेन्यू ज़्यादा आता है, फाइन। और न्यूट्रल पॉलिसी में क्या होता है आ, कि आपका जो स्पेंडिंग होती है that is equal to your tax, तो आपका जितना रेवेन्यू आता है उतना ही स्पेंड करते हो। ओके, अगला टर्म होता है फिस्कल प्रूडेंस। फिस्कल प्रूडेंस क्या होता है, एक तरीके से कॉन्ट्रैक्शनरी ही रहता है इसमें भी कि आप जो आपकी स्पेंडिंग होती है प्रूडेंस में वो थोड़ी सी कम कर देते हो और उसमें आप वही कोशिश करते हो कि टैक्सेस वगैरह थोड़े से ज़्यादा रहे, लेकिन it is somewhere between neutrality and contractionary policy. Okay, एक और टर्म होता है फिस्कल profilgacy. अब profilgacy क्या होता है कि शॉर्ट टर्म के लिए बहुत ज़्यादा ग्रोथ लाने के लिए, शॉर्ट टर्म में हाई ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा रेकलेस स्पेंडिंग करती है कई बार गवर्नमेंट, तो उसको हम कहते हैं फिस्कल profilgacy. तो वो शॉर्ट टर्म के लिए तो सही रहती है, लेकिन मीडियम टर्म में या लॉन्ग टर्म में वो काफ़ी हानिकारक रहती है, फाइन। अब नेक्स्ट टर्म है फिस्कल rectitude. तो rectitude is the correct behaviour. Rectitude का नॉर्मली मतलब भी यही होता है, करेक्ट बिहेवियर क्या होना चाहिए, क्या करेक्ट नॉर्म होना चाहिए। फिस्कल rectitude is कि फाइनेंशियली टर्म्स में, फाइनेंशियली एस्पेक्ट्स में क्या करेक्ट एटीट्यूड रहना चाहिए, ठीक है, what should be the exact norm. और फिस्कल conservatism, अब कंजर्वेटिज्म को कॉन्ट्रैक्शनरी से मत मिक्स करना। कंजर्वेटिज्म अभी तक वैसे जैसे अभी इसमें आर्टिकल में पढ़ेंगे कि गवर्नमेंट की पॉलिसी रही थी इस पर्टिकुलर गवर्नमेंट की, तो कंजर्वेटिज्म इज याद रख सकते हो आप कम कम कम, ठीक है, थ्री टाइम्स। तो आ, मतलब कि है ना कम स्पेंडिंग हो और रेवेन्यू जो टैक्सेस भी हैं वो भी कम हो और साथ में गवर्नमेंट का डेट भी जो है, जो लोन या फिर जो भी कर्जा है गवर्नमेंट का वो भी कम रहे, ठीक है, तो उसको कहते हैं फिस्कल conservatism. अब देख लेते हैं कि इन्होंने कैसे एग्जामाइन किया है। तो सबसे पहले तो इन्होंने कहा है कि अभी हमारा करंट स्टेटस जो है उसमें एग्रीकल्चर परफॉर्मेंस हमारा सही रहा है, कोविड का धीरे धीरे कर्व बेंड हुआ है और गवर्नमेंट स्पेंडिंग बढ़ी है। फाइन, तो इसकी वजह से हमारा फिस्कल outlook नेक्स्ट ईयर के लिए थोड़ा बढ़ गया है। तो सर्वे ने प्रोजेक्ट किया है कि रियल जीडीपी जो रहेगा it will rebound to 11% in the next fiscal, यानी कि नॉमिनल जो है, नॉमिनल मैंने आपको बताया क्या होता है, रियल प्लस इन्फ्लेशन, तो इसको मिला के प्रोजेक्ट किया गया है कि 15.4% जाएगा and this is in line with, sorry, Okay, so this is in line with IMF's forecast of real GDP growth of 11.5%. Fine. और जीडीपी जो है 2021-22 में वो 1920 के कंपैरिजन में, 1920 के हम बोल रहे हैं कि 1920 से अगर अगर माने तो 21-22 में जो जीडीपी है वो केवल 2.4% अबव रहेगा। तो अब ऑथर ने कहा है कि अगर आप इन ऑल डिक्रीज देखो कि जो होना चाहिए था वो 10% का हो जाएगा, जस्ट बिकॉज ऑफ पेंडेमिक हम कायदे से 10% बिलो रहेंगे। और ये कहा है ऑथर ने कि एक तरीके से अगर आप 2023-24 का भी आप फोरकास्ट देखो तो उस, उस टाइम का भी जो जीडीपी प्रिडिक्शन है तब भी हम 10% कम रहेंगे। So there is a permanent loss of 10% of GDP. और इन्होंने कहा है कि जो अगला फिस्कल है it will be a story of two halves, दो चीज़ों में डिवाइडेड रहेगा। पहले हाफ में तो देखो लो बेस इफेक्ट की वजह से पिछले मतलब 2020 से हम जब कंपेयर करेंगे तो लो बेस इफेक्ट होने की वजह से काफ़ी प्रोनाउंस्ड रहेगा हमारा, आ, मतलब हमारा फाइनेंशियली जो रहेगा स्ट्रॉन्ग रहेगा। और सेकेंड हाफ आते आते तक क्योंकि वैक्सीनेशन ड्राइव काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी होगी और प्लस लोगों के बीच में हर्ड इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा ड्राइव हो चुकी होगी, जिसकी वजह से contact based services, contact based services कौन सी होती है, जैसे टूरिज्म और हॉस्पिटैलिटी हो गया, तो ऐसे चीज़ों में एंग्जाइटी कम हो जाएगी, लोगों का डर कम हो जाएगा, तो इस वजह से भी आ, जो है हमारा जीडीपी ऊपर उठेगा, इकोनॉमी रिकवर करेगी। लेकिन इन्होंने कहा है कि एक रिस्क जो है वो सर्वे ने काउंट नहीं किया है, वो है possibility of a sub normal monsoon in 2021। तो ऑथर ने कहा है कि पिछले 20 सालों में ऐसा केवल एक बार हुआ है कि कॉन्जिक्यूटिवली दो साल से ज़्यादा नॉर्मल मानसून रहा हो, ठीक है, केवल एक बार ऐसा हुआ है आ, कि दो साल से ज़्यादा नॉर्मल मानसून नहीं रहता है। फाइन, तो अभी पिछले दोनों मानसून जो हैं वो अच्छे रहे हैं, तो चांसेस ये हैं कि 2021 में सब नॉर्मल मानसून रहेगा, यानी कि कम हो सकता है। लेकिन इसका ऑफसेट आ सकता है अगर हमारे नॉन एग्रीकल्चरल सेक्टर्स जो हैं, खासकर सर्विसेज, उसमें परफॉर्मेंस अच्छा रहे। तो एग्रीकल्चर इन्होंने कहा है कि जीडीपी में तो उसका शेयर 16% ही है, तो वो पूरी तरीके से रिसेशन से हमको बाहर नहीं निकाल सकता है, लेकिन इससे इसका रेलेवेंस कम भी नहीं हो जाता है, क्योंकि पॉपुलेशन यदि हम देखें तो करीब 40 परसेंट या एक्चुअली में 40 परसेंट, फोर्टी टू अप्रॉक्स है, फोर्टी टू परसेंट पॉपुलेशन कंट्री की पॉपुलेशन को एग्रीकल्चर सपोर्ट करता है। तो इस वजह से इस टाइम पे कौन ज़्यादा अच्छा रोल प्ले कर सकता है, वो है services, non agricultural sectors. Fine. तो ये था फाइनेंशियल outlook, ये नेक्स्ट ईयर के outlook के बारे में। अब जो इन्होंने दूसरी बात करी थी कि फिस्कल प्रूडेंस की बात करी थी, फिस्कल पॉलिसी क्या रहेगी रिकवरी के लिए, तो सर्वे ने, ऑथर का कहना है कि सर्वे ने बिल्कुल सही बैलेंस बनाया हुआ है अब regarding the immediate need to support growth with fiscal prudence over the medium run, यानी कि शॉर्ट टर्म में हमको ग्रोथ को बढ़ावा देना पड़ेगा, यानी स्पेंडिंग ज़्यादा करनी पड़ेगी, और साथ में उसको बैलेंस करना पड़ेगा मीडियम टर्म में फिस्कल प्रूडेंस, यानी वही थोड़ा सा स्पेंडिंग गवर्नमेंट को उस टाइम पे कम करनी पड़ेगी। और इसके लिए इन्होंने कहा है कि देखो एफ आर बी एम का वैसे कहना था कि आप बजटिंग करो और थोड़ी सी कॉन्ट्रैक्शनरी टाइप की पॉलिसी रखो, तो इसलिए इन्होंने कहा है कि इस वजह से जो एफ आर बी एम के यानी fiscal responsibility and budget management act का जो परसुएशंस थे उसको अभी हमको साइड में रखना पड़ेगा इस साल के लिए, और फिर थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके, क्योंकि स्पेंडिंग बढ़ानी पड़ेगी ना, तो कंसोलिडेशन नहीं कर पाएंगे, तो इस और धीरे धीरे करके ही फिर नॉर्मलाइजेशन होगा। और इस जब हम ऐसा फॉलो करेंगे उसके बाद ही आने वाली जो नेक्स्ट पॉलिटिकल साइकिल होगी उस टाइम पे फिस्कल rectitude हो पाएगा। फिस्कल rectitude यानी कि जो सही तरीके से फाइनेंस फाइनेंशियल पॉलिसीज होनी चाहिए तभी हम मैनेज कर पाएंगे। फाइन। और हो सकता है कि जो अभी तक कंजर्वेटिज्म की पॉलिसी है अभी अभी एकदम से हम ना डिलीवर कर पाएँ, लेकिन अगर हमारी ट्रैक पे आ जाती है, रिकवरी स्ट्रांग हो जाती है, तो उसके बाद में हम फिस्कल कंजर्वेटिज्म की पॉलिसी को कंटिन्यू भी कर सकते हैं। तो अब इसके आगे इन्होंने बोला है कि सर्वे ने एक पूरा चैप्टर डिवोट किया है डेट डायनामिक्स पे, और ये बताया कि इंडियन सिनेरियो में हमेशा क्या होता है कि ग्रोथ जब होती है तो ग्रोथ की वजह से डेट सस्टेनेबिलिटी रहती है। डेट सस्टेनेबिलिटी मैं आपको बता चुकी हूँ क्या होता है कि गवर्नमेंट के अंदर इतना ज़्यादा पोटेंशियल या ऐसे इतने रिसोर्सेज रहे हैं जिससे वो अपने आज के डेट्स और आने वाले अभी अगर कोई क्रिटिकल पीरियड होता है तो उसको मैनेज कर पाए। तो जब ग्रोथ अच्छी होती है तो गवर्नमेंट का ये पोटेंशियल भी बढ़ जाता है। तो नॉर्मली इंडियन कंटेक्स्ट में यही होता है, लेकिन इसका उल्टा नहीं होता है। यानी कि अगर ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट के पास में डेट सस्टेनेबिलिटी है तो उससे ग्रोथ इकोनॉमी में हो ही हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। ओके, अब सर्वे ने आगे एक्नॉलेज किया है कि जो सर्विसेज सेक्टर है वो करीब 54% कंट्रीब्यूट करता है टू ग्रॉस वैल्यू एडेड, और वो सबसे ज़्यादा इस बार हार्ड हिट हुआ है। क्यों? क्योंकि वही कॉन्टैक्ट बेस्ड सर्विसेज जैसे हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म है उसको अभी रिवाइव होने में टाइम लगेगा। और इसके अलावा इन्होंने बताया है कि जो अर्बन पुअर भी है जो कि डिपेंडेंट है सर्विसेज सेगमेंट के ऊपर, उसको भी अभी सपोर्ट की ज़रूरत है। लेकिन सर्वे क्या आ, किस तरफ टिल्टेड है, वो ग्रोथ रिवाइवल की तरफ ही टिल्टेड है, जो कि बेस्ट पाथ माना जा रहा है कि अभी पेंडेमिक से रिकवर करने का यही तरीका है। Okay, like they have written best part to erase the pandemic scars, इस तरीके के फ्रेजेस आप यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट में इन्होंने बताया कि अगर मीडियम टर्म ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स की बात करें तो सर्वे ने आर्ग्यू किया है कि इसमें आपको हर चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा, सप्लाई साइड रिफॉर्म्स भी हमारे स्ट्रॉन्ग होने चाहिए और साथ में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी होना चाहिए। ठीक है, वही एनआईपी वगैरह को आ, हमको बना के रखना है, हर सेक्टर में मल्टी सेक्टरल एनआईपी है, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन, तो सप्लाई साइड में भी होना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चरल एंड पे भी होना चाहिए और साथ में पीएलआई स्कीम जो होती है, productivity linked incentive schemes manufacturing वगैरह में, उसको भी हमको साथ में मतलब रिफॉर्म्स जो रहेंगे मीडियम टर्म के लिए इन, इन तीनों चीज़ों का कॉकटेल रहेगा। फाइन। और इसके आगे इन्होंने फिर कहा है, सर्वे का कहना ये है कि आगे मतलब रिस्ट्रिक्शंस को थोड़ा सा ईज़ करना होगा, रेगुलेशंस कम रखनी पड़ेगी, सुपरविजन वगैरह, वही थोड़ा सा एक्सपेंशनरी का ही ये सारे तरीके होते हैं कि सुपरविजन कम हो, प्राइवेटाइजेशन सॉरी रेगुलेशन कम हो, सुपरविजन ज़्यादा हो, प्राइवेटाइजेशन को ज़्यादा बढ़ावा दे और आर एन डी को भी ज़्यादा फोकस में रखें। और सर्वे का ये भी सजेशन है कि withdrawal of forbearance one grow once growth is back, यानी अभी क्या किया था, फोरबियरेंस क्या होता है कि मॉर्टगेज जो आप आपका होता है, जो लोन्स वगैरह आपने लिए होते हैं, तो आपको पता है कि आपको थोड़ा सा मॉरेटोरियम पीरियड दे दिया गया था कि आप अभी नहीं बाद में पे कर सकते हो, थोड़ा सा लेवरेज दे दिया था, तो उसको फोरबियरेंस कहते हैं। तो इसको एक बार रिकवरी हमारी होने लगे, ग्रोथ आने लगे, तो सजेस्ट, सजेशन है सर्वे का कि फिर हमको फोरबियरेंस को विड्रॉ कर लेना चाहिए और उसके बाद में फिर से हमें एसेट क्वालिटी रिव्यू करके और दूसरा राउंड चलाना चाहिए बैंक्स के रिकैपिटलाइजेशन का। फाइन। अब यहाँ पे एक आर्टिकल था वीकनिंग द लॉ, तो ये फिर से Bombay high court judgment based है, लेकिन ये हमारे काम का इसलिए नहीं है क्योंकि ये जो ऑथर हैं ये एक एनजीओ के, और इन्होंने बस ये बताया कि जो अभी जिस जज ने ये जजमेंट दिया है आ, आ, उनका नाम यहाँ पे मेंशन्ड है जस्टिस पुष्पा गनेडीवाला। तो अभी ऐसा नहीं है कि वो पहले चाइल्ड सेक्स अब्यूज़ वाले केसेस से डील नहीं कर चुकी है, पहले उन्होंने डील किया है और काफ़ी अच्छे डिसीजंस भी दिए हैं। तो केवल अभी ये नहीं कहना चाहिए कि उनको ये सारी चीज़ों की जानकारी नहीं थी या फिर वो उन्होंने लॉ को समझा नहीं है, ऐसा कुछ। ओके, आइडियाज़ पेज पे आते हैं, moving to a new city. तो ये एक्चुअली में 15th finance commission, आज देखो ये आर्टिकल जो है ज़्यादा इकोनॉमी रिलेटेड आए हैं। तो अब यहाँ पे 15th Finance Commission की बात की है, तो इन्होंने 15th Finance Commission जो था इसकी एक पहले इंटरिम रिपोर्ट आ चुकी है और अभी फाइनल रिपोर्ट हो सकता है कि बजट के साथ में प्रेजेंट हो। तो जो फिफ्थ इंटरिम रिपोर्ट आई है उसके कुछ एस्पेक्ट्स उठाए हैं यहाँ पे, और कहा है कि शायद फाइनल रिपोर्ट में भी अगर ये यही सेम क्लॉजेज रहते हैं तो it can be a game changer. Okay, तो नॉर्मली फाइनेंस कमीशन जो होता है वो पाँच साल के ड्यूरेशन में अपनी रिपोर्ट देता है, लेकिन इस बार इनको एक्सटेंशन दिया गया था एक साल का, क्योंकि वही की मैक्रो एरियाज़ में काफ़ी अनसर्टेनिटी चल रही थी, जैसे नया जो मॉनेटरी पॉलिसी का फ्रेमवर्क आया था और उसके अलावा जो जीएसटी का अभी थोड़ा टाइम पहले ही उसको लागू किया गया, जीएसटी इम्प्लीमेंटेशन, बैंक्रप्सी कोड आया था और डीमोनेटाइजेशन वगैरह, तो इन सारे मैक्रो इकोनॉमिक चीज़ों की वजह से ही एक्सटेंशन दिया गया था। तो अब जो 15th Finance Commission है, अब यहाँ पे इनका कहना है कि पिछले जो फाइनेंस कमीशन के ट्रैक रिकॉर्ड थे उसी के ऊपर बिल्ड करते हुए इन्होंने फाइनेंशियल गवर्नेंस खासकर इंडियन म्यूनिसिपैलिटीज़ का बढ़ा दिया है। और अब यहाँ पे इन्होंने चार तरीके यही बताए हैं कि म्यूनिसिपैलिटीज़ के लिए किस तरीके से फाइनेंशियल गवर्नेंस रिफॉर्म लाए गए हैं। ठीक है, तो चार तरीके यहाँ पे ये बताएंगे। काफ़ी अच्छा आर्टिकल है और वही है, थोड़ी सी आपको अंडरस्टैंडिंग इसमें आपकी अच्छी डेवलप हो जाएगी, तो इसको मिस मत कीजिएगा, ज़रूर पढ़िएगा। ओके, तो सबसे पहले इन्होंने कहा है कि 15th Finance Commission ने इंटरिम रिपोर्ट में कहा था कि एक सिग्निफिकेंट इंक्रीज रहेगा in overall outlay for municipalities. ठीक है, तो पहला रिफॉर्म क्या है कि ओवरऑल आउटले जो है म्यूनिसिपैलिटीज़ का वही बढ़ा दिया जाएगा, तो अलग से उनतीस हज़ार crore, twenty nine thousand crore rupees side किए थे फाइनेंशियल ईयर 2021 में। और यही कहा था कि इसका भी जो शेयर है म्यूनिसिपैलिटीज़ का वो उसको रेज किया जाएगा और in the total grants of local bodies, यानी जो टोटल ग्रांट जाता है लोकल बॉडीज़ का वो पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज़ का जाता है, तो उसमें म्यूनिसिपैलिटी का शेयर थोड़ा सा बढ़ाया जाएगा, यानी अभी तक जो 30% शेयर रहता था उसको बढ़ा के अब 40% करेंगे। तो पहला फाइनेंशियल रिफॉर्म तो ये किया है कि टोटल आउटले ही बढ़ा दिया है। दूसरा अब इन्होंने क्या किया है, दो बहुत इंपॉर्टेंट एंट्री कंडीशंस रखी हैं इन्होंने कि अगर किसी भी म्यूनिसिपैलिटी को फाइनेंशियल कमीशन ग्रांट्स चाहिए तो उसके लिए इन्होंने दो कंडीशंस रखी हैं। पहली बात तो आपको जो आपके एनुअल अकाउंट्स हैं उसका ऑडिट रिपोर्ट आपको पब्लिश करनी पड़ेगी, ठीक है, एनुअल अकाउंट की एनुअल रिपोर्ट आपको पब्लिश करनी पड़ेगी। दूसरा इन्होंने कहा है कि आपको जो आपके प्रॉपर्टी टैक्स रहता है आप कलेक्ट करते हो उसके फ्लोर रेट्स जो हैं वो आपको नोटिफाई करने पड़ेंगे। तो ये दो कंडीशंस हैं। और इससे क्या होगा बेसिकली, ये क्यों कहा है, ताकि जो म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं उनकी अकाउंटेबिलिटी बढ़े और साथ में वो खुद का भी रेवेन्यू इन्हांसमेंट कर पाएँ। ओके, और इसी के लिए ही इनका वही रेवेन्यू बढ़ाने के लिए ही अलग से इन्होंने आत्मनिर्भर भारत अभियान को लिंक किया था। उस अभियान ने लिंक किया था कि आपको फिफ्टी थाउज़ेंड करोड़ का एडिशनल बोरोइंग लिमिट्स मिल सकती है स्टेट्स को। अगर वो स्टेट्स जो हैं वो अपने प्रॉपर्टी टैक्सेस और यूज़र चार्जेस के लिए जो वाटर और सैनिटेशन के लिए जा, दिए जाते हैं, अगर वो रिफॉर्म्स लें, प्रॉपर रिफॉर्म्स करें, तो आपको अलग से आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत आपको पचास करोड़ का एडिशनल, आपको पचास हज़ार करोड़ का एडिशनल आपकी बोरोइंग लिमिट इन्होंने बढ़ा दी थी। और साथ में अमृत स्कीम के अंदर, ओके, एक small question for you, what is AMRUT scheme, you can tell me in the comment section. और अमृत स्कीम के तहत भी इन्होंने म्यूनिसिपल बॉन्ड्स और municipal फाइनेंस रिफॉर्म कंडीशंस को के ऊपर ज़्यादा थ्रस्ट डाला था, ठीक है। तो दूसरा तरीका इनका ये था। और तीसरा इन्होंने क्या किया है, इन्होंने एक नई अप्रोच रखी है कि इन्होंने डिस्टिंग्विश किया है बिटवीन मिलियन प्लस जो अर्बन एग्लोमरेशंस है, मिलियन प्लस वाली, यानी कि वहाँ की पॉपुलेशन मिलियन प्लस है, और दूसरी जो सिटीज़ हैं उनके बीच में इन्होंने डिस्टिंग्विश किया है। और ये ऑलरेडी वैसे अर्बनाइजेशन का पैटर्न है, तो करीब 53 मिलियन प्लस अर्बन एग्लोमरेशंस हैं जहाँ पे जो कि कॉन्स्टिट्यूट करती हैं 44%, ठीक है। तो 44% तो मिलियन प्लस वाली हैं, उसके अलावा 23% जो है वो 1 लाख प्लस वाली म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं और बाकी की जो है वो 23% है। तो अब इन्होंने क्या किया है, इन्होंने कहा है कि आपको आउटकम बेस्ड फंडिंग दी जाएगी, जो आ, आपकी मिलियन प्लस एग्लोमरेशंस हैं उनको उनको करीब 9000 करोड़ की फंडिंग आउटकम बेस्ड पे दी जाएगी, और जिसमें खासकर आउटकम किन चीज़ों का देखा जाएगा कि वहाँ की एयर क्वालिटी का और वाटर सप्लाई का और सैनिटेशन वगैरह का, इन सब चीज़ों के ऊपर आपका कैसा आउटकम है उस बेसिस पे आपको अलग से इन 50 जो भी ये मिलियन प्लस एग्लोमरेशंस हैं उनके लिए 9000 करोड़ इन्होंने साइड किए हैं, ठीक है। और पहली बार ऑथर ने बताया है कि इसमें इन्होंने मेट्रोपॉलिटन एरिया को भी एक्नॉलेज किया है। मेट्रोपॉलिटन एरिया क्या होता है, वही वहाँ पे भी मिलियन प्लस ही होता है उस एरिया में, लेकिन एक बात तो याद रखना कि मेट्रोपॉलिटन एरिया नोटिफाई गवर्नर करता है, और दूसरा वहाँ पे एक एक या एक से ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट्स हो सकती हैं, और उसके अलावा दो या दो से ज़्यादा आपकी म्यूनिसिपैलिटी या फिर आ, कोई पंचायत हो सकता है, ठीक है। तो इसको मिला के आपका बनता है मेट्रोपॉलिटन एरिया, ठीक है, और गवर्नर नोटिफाई करता है। तो जो 15th finance commission है उसने मेट्रोपॉलिटन एरिया को भी एक्नॉलेज किया है as a unified theatre of action, ताकि कॉम्प्लेक्स चैलेंजेस जो हैं एयर क्वालिटी, वाटर सैनिटेशन, उनको इंटर एजेंसी कोऑर्डिनेशन के थ्रू उसको सॉल्व किया जा सके। और चौथा इन्होंने एक अलग से रिकमेंडेशन दिया है कि एक कॉमन डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया जाए फॉर म्यूनिसिपल अकाउंट्स। ठीक है, तो याद रखना ये चारों रिफॉर्म्स जो इन्होंने बताए हैं ये सारे 15th Finance Commission की रिपोर्ट, इंटरिम रिपोर्ट में तो थे, फाइनल में होते हैं कि नहीं अभी देखेंगे। तो ये चारों चीज़ें आप याद रखना कि कैसे आउटले बढ़ाया है, उसके बाद में कैसे आत्मनिर्भर अभियान के थ्रू एक्स्ट्रा फंड्स वगैरह दे रहे हैं, म्यूनिसिपल बॉन्ड्स के थ्रू एक्स्ट्रा थ्रस्ट दिया है। तीसरा फिर कैसे डिस्टिंग्विश किया है मिलियन प्लस सिटीज़ को अलग से आउटकम बेस्ड अप्रोच के ऊपर। और चौथा इन्होंने फिर आ, कैसे डिजिटल प्लेटफॉर्म भी बनाया है फॉर म्यूनिसिपल अकाउंट्स। और म्यूनिसिपल अकाउंट्स के लिए एक तो डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाया है और ताकि कंसोलिडेटेड व्यू मिल सके म्यूनिसिपल फाइनेंसेस और सेक्टोरल आउटले का, और साथ में जो भी इंडिविजुअल ट्रांजैक्शंस होते हैं एट सोर्स उसके डिजिटल फुटप्रिंट के लिए भी इन्होंने रेकमेंड किया है, digital footprint of individual transactions. Fine, तो ये सारी बातें हालांकि पिछले दो खासकर थर्टीन्थ और फोर्टीन्थ Finance Commission जो था उसमें की गई थी, तो उसी के ऊपर इन्होंने ये बिल्डअप किया है। पर अब ऑथर का कहना है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज होती है फाइनेंस कमीशन जैसी, इनको आप प्रिंसिपल एक्टर नहीं कह सकते हो ट्रांसफॉर्मेशन लाने के लिए, ये बस एक आपको एक ग्राउंड प्रिपेयर करके दे सकते हैं और इंसेंटिव्स और डिसइंसेंटिव्स दे सकती हैं। तो हमारी म्यूनिसिपैलिटीज़ अभी जो है कायदे से डिसएम्पावर्ड है, तो हमें एक ऐसा लेजिस्लेशन चाहिए जो कि प्रोग्रेसिव हो और इन सिटीज़ में फाइनेंशियल गवर्नेंस को और ज़्यादा बढ़ावा दे। तो उन्होंने कहा, इन्होंने अब यहाँ पे पांच रिफॉर्म एजेंडाज बताए हैं कि क्या-क्या होना चाहिए। पहली बात तो उन्होंने कहा है फिस्कल डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए, ताकि वही कि जो स्टेट फाइनेंस कमीशन वगैरह है उसको थोड़ा सा स्ट्रेंथन किया जा सके। दूसरा इन्होंने कहा है कि रेवेन्यू ऑप्टिमाइजेशन होना चाहिए ताकि वो खुद के रेवेन्यूज़ वगैरह भी बढ़ा सके। तीसरा इन्होंने कहा है फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी और बजट मैनेजमेंट होना चाहिए ताकि वही म्यूनिसिपल बोरोइंग्स वगैरह ईजिली कर सके। चौथा इन्होंने कहा है कि इंस्टीट्यूशनल कैपेसिटीज़ को बढ़ावा देना चाहिए ताकि एडिक्वेटली स्किल्ड वर्कफोर्स जो है वो आ सके। और पांचवा इन्होंने कहा है कि ट्रांसपेरेंसी और सिटीज़न पार्टिसिपेशन होना चाहिए ताकि वही की अकाउंटेबिलिटी बनी रहे। फाइन, तो इसके लिए इन्होंने कहा है कि सबसे पहले जो चीज़ ज़रूरी है वो ये है कि जो स्टेट गवर्नमेंट्स म्यूनिसिपैलिटीज़ को फिस्कल ट्रांसफ़र, जो फंडिंग ट्रांसफ़र करती हैं, वो उसकी एक फार्मूला बेस्ड अप्रोच हो। अभी क्या होता है, एक तरीके से एडहॉक और डिस्क्रिशनरी ग्रांट्स दिए जाते हैं, तो जो भी म्यूनिसिपैलिटी और दूसरी ऐसी सिविक एजेंसीज हैं उनको फार्मूला बेस्ड अप्रोच पे ही फंड्स ट्रांसफ़र किए जाएं। और इसके अलावा इन्होंने कहा है कि वे फॉरवर्ड में आप ये भी ले सकते हैं कि स्टेट फाइनेंस कमीशंस को ज़रूरी है कि वो अपने आप को 15th Finance Commission से एमुलेट करें और एक क्रेडिबल इंस्टीट्यूशन बने। और उनको कहाँ से पावर आएगा स्टेट के फाइनेंस कमीशन को, जब वो स्टेट गवर्नमेंट उनको वहाँ पे ये पावर देगी। तो इसलिए स्टेट गवर्नमेंट को इंश्योर करना ज़रूरी है कि state finance commissions are constituted on time, वो टाइम पे बने, सही से उनको रिसोर्सेज मिले और जो भी वो रिकमेंडेशंस दे रहे हैं उनको फिर सीरियसली लिया जाए। फाइन। अब देखो आपके लिए है ना upsc में वही है कि पेपर टू में आपके लिए डायरेक्ट सवाल इस तरीके के आ सकते हैं। तो आपके लिए आज का क्वेश्चन भी यही है। क्वेश्चन आपका है कि सजेस्ट सम रिफॉर्म्स, तो आप इसमें फाइनेंस कमीशन को कोट कर सकते हैं। You have to suggest some reforms to increase finance finance capability of municipalities. ठीक है, ठीक है, I hope the question is clear कि म्यूनिसिपैलिटीज़ का फाइनेंशियल फाइनेंसेस को इम्प्रूव करने के लिए आपको क्या रिफॉर्म लेने होंगे, reforms needed, you have to suggest that. Fine, so this is the question. आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे अश्विनी कुमार का एक आर्टिकल आया है क्वेश्चंस फॉर रिपब्लिक, ये पहले यूनियन मिनिस्टर रह चुके हैं। तो हम बेसिकली इन्होंने है ना थोड़ा सा पॉलिटिकल टाइप का दिया हुआ है, तो हम ज़्यादा नहीं देखेंगे। अब यहाँ पे इन्होंने कुछ चीज़ें जैसे बताई है कि इंडिया जो है उसके स्ट्रेंथ्स बताएं, फिर वीकनेसेस बताई हैं। तो इंडिया जो है वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है और ये माना जा रहा है कि थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगी बाय ट्वेंटी फिफ्टी। और हमें इस तरीके के कई सारे अचीवमेंट्स हैं, जैसे कि लार्जेस्ट इलेक्टोरल एक्सरसाइज एक्सरसाइज हम कंडक्ट करते हैं, सेंसस एक्सरसाइज भी हमारी लार्जेस्ट होती है, और largest digital individual identification programme है, और वैक्सीन प्रोग्राम भी जो है वो हमारा सबसे लार्जेस्ट है। और इसके अलावा हमने काफ़ी सक्सेस स्पेस और न्यूक्लियर प्रोग्राम्स में भी अचीव की है। लेकिन अब वही है कि इनका कहना है this is only a part of the story, और जो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ रही है वो ज़्यादा अच्छी जैसे नहीं रही है। और इसके अलावा दूसरी रिपोर्ट्स अगर हम देखें तो मैंने आपको एक्चुअली ये बताने का रीज़न ये था कि आप इन रिपोर्ट्स का डेटा लिख सकते हैं और ये भी देख सकते हैं कि ये रिपोर्ट्स कौन पब्लिश करता है। तो यूएन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जो आई थी 2020 में, उसमें इंडिया की रैंकिंग 144 थी आउट ऑफ 153। और फिर इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट EIU का आता है डेमोक्रेसी इंडेक्स 2019, तो उसमें भी हमारी रैंकिंग 51 थी। और जो यूएन एचडीआई आता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2020 का, उसमें भी हमारी रैंकिंग 129 थी आउट ऑफ 189। तो इन इसका मतलब ये कि हम हर चीज़ में अभी फ़िलहाल काफ़ी पीछे चल रहे हैं अगर वर्ल्ड इंडाइसेस की बात करें। और अगर हेल्थ की भी बात करें तो हम केवल two percent of our GDP हम स्पेंड करते हैं ऑन 1.3 बिलियन पीपल। और इनइक्वालिटी इतनी है कि रिचेस्ट वन परसेंट जो है वो 53 परसेंट शेयर्स नेशनल वेल्थ होल्ड करते हैं, जबकि जो पुअरर हाफ है उनके पास में केवल 4.3 परसेंट है। और दूसरी दिक्कतें जो हमारे पास में है वो है political extremism, domestic terrorism, ethnic और कास्ट रिलेटेड वायलेंस बढ़ गया है, होपलेसनेस लोगों के अंदर, रेज और आ, कई जो बड़े बड़े सेक्शन है उनका एलिनेशन हो गया है हमारी सोसाइटी में। और इसके अलावा सोशल और इकोनॉमिक इनिक्विटीज़ भी बढ़ रही हैं। And there has been assault on multiculturalism, जहाँ हम कॉमन कल्चरल हेरिटेज की बात करने की कोशिश करते हैं, आ, बात करते हैं और वहाँ पे हमारे यहाँ पे आ, इस तरीके से असॉल्ट हो रहा है मल्टीकल्चरलिज्म पे। एंड uh, जो पॉलिटिकल अपोनेंट्स हैं उनका पर्सिक्यूशन, अब वही है कि अब पॉलिटिकल है आर्टिकल इसलिए इन्होंने ये सारी चीज़ें भी लिखी हैं। लॉज कंस्ट्रेनिंग लिबर्टीज़, लिबर्टीज़ को कंस्ट्रेन किया जा रहा है और इक्विलिब्रियम ऑफ पावर डिस्टर्ब हो गया है बिटवीन द थ्री ब्रांचेज और फेडरलिज्म का फेडरलिज्म का भी बैलेंस डिस्टर्ब हो गया है। तो अब यहाँ पे इन्होंने कहा है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस की फ्लॉड फंक्शनिंग है, it is a reminder of French statesman Chateaubriand's caution. ये आप नाम यहाँ से नोट कर सकते हैं कि इन्होंने एक फ्रेंच स्टेट्समैन थे, uh, उन्होंने कहा था कि every institution goes through three stages, utility, privilege and abuse. ठीक है, तो काफ़ी अच्छा इन्होंने ये चीज़ कही है, तो आप इसको कहीं पे कोट भी कर सकते हैं, खासकर जब आपको इस तरीके से पॉइंट आउट करनी हो कोई वीकनेसेस। तो अब यहाँ पे ऑथर ने यही कहा है कि ऐसा तो नहीं कि हम अभी थर्ड स्टेज से जा रहे हैं, यानी कि we are abusing our institutions. Fine, आगे आते हैं explained सेक्शन में। तो ये तो कांग्रेस प्रेसिडेंट के ऊपर था, हमारे काम का नहीं है। यहाँ पे एक आर्टिकल है why Matuas and CAA matter in West Bengal polls. तो वही है कि हम इसमें पॉलिटिकल एंगल नहीं देखेंगे, इस कम्युनिटी matua Community के बारे में देखेंगे और अभी ये क्यों इम्पॉर्टेंट है। तो ये CAA का मैटर इनके लिए क्यों इम्पॉर्टेंट है और कम्युनिटी उसे क्यों सपोर्ट कर रही है, सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो सबसे पहले matua Community के बारे में देख लेते हैं। ये जो कम्युनिटी है इसके मेंबर्स बंगाल के दोनों तरफ पाए जाते हैं, बंगाल बॉर्डर के, वेस्ट बंगाल और ईस्ट बंगाल में। और ये एक्चुअली में एक रिलीजियस मूवमेंट की तरह शुरू हुई थी, ठीक है, रिलीजियस मूवमेंट की तरह शुरू हुई थी in eighteen seventies by Harichand Thakur of Namasudra, जो कि स्केड्यूल कास्ट फैमिली के थे uh, नामासुद्रा, और uh, हरिचंद ठाकुर ने शुरू की थी ये matua उस टाइम पे as a religious movement. And he hailed from Safaldanga in East Bengal. और फिर ट्वेंटियथ अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी में इनके बेटे गुरुचंद ने इसको फिर सोशली और पॉलिटिकली इसको ऑर्गेनाइज किया था और 1915 में फिर Matua फेडरेशन बनाई गई थी 1915 में Matua फेडरेशन बनाई गई थी और उसको 1930s में गुरुचंद के फिर पोते आए थे प्रमथ रंजन ठाकुर, उन्होंने लीड किया था। और 1950 के बाद से खासकर जो इस कम्युनिटी के पीजेंट मेंबर्स थे वो ईस्ट बंगाल से माइग्रेट करने लगे थे और जब बांग्लादेश बन भी गया था उसके बाद में भी इन लोग माइग्रेट करते रहे हैं। तो आज अब ये क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये वेस्ट बंगाल में Matua कम्युनिटी जो है वो second largest SC population constitute करती है, स्केड्यूल कास्ट पॉपुलेशन कॉन्स्टिट्यूट करती है, याद रखना मतुआज हैं। और ये खासकर कहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड है, ये है नॉर्थ और साउथ 24 परगनाज में और इसके अलावा दूसरे बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट जैसे नदिया, हावड़ा, कूच बिहार और मालदा में। और गवर्नमेंट सोर्सेज के अनुसार ये स्टेट इलेक्टोरेट में 17% पॉपुलेशन कंट्रीब्यूट करते हैं, जबकि खुद Matua लीडर्स का कहना है कि हम 20% पॉपुलेशन है करीब और हमारे पास में इतना इन्फ्लुएंस है कि हम आ, मतलब अगर 294 असेंबली सीट्स है, याद रखना वेस्ट बंगाल की कितनी असेंबली सीट्स हैं, 294 है, तो उसमें से 40 और 45 को तो हम डायरेक्टली इन्फ्लुएंस कर सकते हैं और इसके अलावा इनडायरेक्टली हम 30 दूसरी सीट्स पे भी हम इन्फ्लुएंस डाल सकते हैं। तो देखो इसीलिए ये कम्युनिटी इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इनकी पॉलिटिकल लीनिंग्स क्या रही हैं, तो पार्टीशन के जस्ट पहले तो जो पी आर ठाकुर थे उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन कर लिया था, लेकिन 84 में उसे छोड़ दिया था और उसके बाद में फिर से Matua फेडरेशन को रीऑर्गेनाइज किया था, फिर से उसको रिलीजियस और सोशल ऑर्गेनाइजेशन की तरह ही इन्होंने रीऑर्गेनाइज किया था। लेकिन इनका जो सपोर्ट है मतुआस का वो हमेशा बहुत क्रूशियल रहा है। अब इतनी बड़ी पॉपुलेशन तो जाहिर सी बात है कि क्रूशियल हो जाता है। तो जो उस टाइम पे इनके मतलब लीडर्स 2009 लोकसभा के टाइम पे थे और 2011 में उन्होंने तृणमूल के साथ में एक मतलब इनकी पी आर ठाकुर की ही वाइफ थी बोरो माँ जिनको कहा जाता है बीना पानी देवी, तो वो तृणमूल की तरफ आ गई थी और फिर ममता भी जो है Matua संघ की मेंबर बन गई थी और एक पर्सनल, ममता बनर्जी की बात कर रहे हैं, तो उन्होंने पर्सनल रिलेशनशिप डेवलप किया था। और अब ये इस कम्युनिटी को बीजेपी वो करने की कोशिश कर रही है बाय जो CAA आया है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया है उसके थ्रू। तो 2019 में भी जैसे प्राइम मिनिस्टर ने जब अपना लोकसभा इलेक्शन कैंपेन शुरू किया था तो उन्होंने वही ही सीक्ड बोरोमाज ब्लेसिंग। और अब लेकिन इस फैमिली के, अब बहुत पॉलिटिक्स यहाँ बताइए वो नहीं बता रहे हैं, तो कुल मिला के इस फैमिली के दो फैक्शंस हो गए हैं, एक बीजेपी साइड को फेवर करते हैं और एक तृणमूल कांग्रेस को। अब CAA के साथ और सिटीजनशिप के साथ क्या रिलेशन है, एक्चुअली मैं मतुआस काफ़ी टाइम से चाह रहे थे कि जो सिटीजनशिप एक्ट है 2003 का उसको अमेंड किया जाए और जो रिफ्यूजीज़, अब ये भी रिफ्यूजी की तरह ही आए थे ना, तो उनको आसानी से सिटीजनशिप मिल सके।
इसके प्रोविजंस किए जाएं। अब इसके बाद में क्या हुआ, जब नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स बनाने की बात आई तो मैंने आपको बताया कि बहुत आ, मतलब नाइनटीन सेवेंटी वन में भी जब फॉर्मलाइजेशन हो गया था बांग्लादेश का, उसके बाद में भी ये यहाँ पे माइग्रेट करते आए हैं। तो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स की जब बात आई तो इस वजह से इनकी इनसिक्योरिटी और बढ़ गई कि इनको सिटीजनशिप नहीं मिलेगी। लेकिन अब बीजेपी ने एक एंटीडोट दे दिया CAA का, तो वही है कि मतलब कुछ जो माइनॉरिटीज़ हैं दूसरी कंट्रीज़ की उनको सिटीज़नशिप देने की बात है, तो अब इनको वही है कि इनको मिल जाएगी अब, इसलिए इनकी आशा बढ़ गई है। लेकिन अब मतुआज अभी भी अपसेट हैं। तो एक्चुअली मैं अभी अमित शाह का वहाँ पे बेसिकली एक रैली होनी थी जो अभी इसराइल एम्बेसी के सामने ब्लास्ट होने की वजह से नहीं हो पाई। तो अब उनको वही लग रहा है कि बीजेपी ने अभी तक क्लैरिटी नहीं दी है कि कब CAA को इम्प्लीमेंट किया जाएगा, इसलिए इनकी ये रैली काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। और उधर से ममता बनर्जी भी अपने वो उनको वो करने की कोशिश कर रही है, वो कह रही है कि स्टेट गवर्नमेंट जो है उन्होंने उन, उसने हमेशा से इनको इंडियन सिटीज़न की तरह ही माना है, तो इनसिक्योर होने की ज़रूरत नहीं है। Fine, so that was all from today. I hope आपको ये आर्टिकल्स अच्छे लगे होंगे। Thanks for watching and like करते रहिए, शेयर करिए, प्लीज़ शेयर कीजिए ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले, and subscribe to our channel if you haven't. And thanks for watching friends, have a nice day.